अब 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 कि अब हेलो फ्रेंट्स मैं हुँ ओमकार जहाँ आप देखने टेक विथ ओमकार दोस्तो आज की इस वीडियो मैं पूता हुँ कैसे जब बरी आसानी से कोई भी लाइक वाला सिस्टेम बना सकते हैं जैसी होता अब यूजर आता है वहां पर कोई पोस्तों लाइक हो जाता है फिर एक बार प्रेस करता है तो जो डिस लाइक हो जाता है ठीक है तो उस तरिके आप सिस्टम कैसे बना सकता है प्रोजेक भी बताऊंगा कि अच्छे से प्रोजेक्ट सब्सक्राइब और दूसरा बात ही कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि अभी जो चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब यहां पर एक से मस्ट वीडियो आप जाकर सभी को देख सकते हैं देखिए मैं हरोज और वीडियो डाल रहा हूं ठीक है तुछे इंप यह वीडयो है ना अब यह पूरा इन तक देख़ें ऐरा पूरा इंच का समझ मेंतिया क्या हो रहा है पूरा पूरा सोर्स कुर्स हमें जो आज़े सब्सक्रेट में दिया हुआ है कि यह दिखिए हमारा यह पेज ठीक है लोक लोकल होस्त वैटीपे मेरा यह फूंटत है यह पहले से यहां पर इस पोस्त है और यह पो अट पाल्याच भीरोग हो रहा है यहां पर यहां पर अपर पेश द्लीच जैसे में इस ब्लाक वाले हर्ट पे क्लिक करूँ ठीक है तो जो रेड हो जाए और जैसे उस रेड वाले हर्ट पे क्लिक कर तो बैक हो जाए तो जो ब्लैक हो जाए और साथ ही साथ जो डेटाबेस में सारा सारा चेंजेस भी आ जाजाए कि लाइक है तो लाइक हो जाए अनला लोगिं कर देता हुं ठीक है मैं यह होता किए कि अ मतलब है यह हर एक रोह के लिए को कि यूगिंटिफाई कर Hm कि मेरा ये जो है युनीक है और साथी-साथ यहां पे लाइक के लॉषाइं कि हुझ साथ오kiho तो लाइक क्या है तो उसको यहां डालेंगे ठीक है फिलिए सुरू करता था यह वीडियो तो यहां पर देखे मैंने सिंपली यहां पर डाल दी अब मैं चाहता हूं कि जैसे पर आइड बटन है लाइक बटन बोलू तो यह जो है ना इस जो हाइड वाला साइन और यह जो जी लेक वाली में तो यहां पर मैं टेक टाइटल बनाता हूं पहले डाइटल में किया करना चाहाँ और यहां पर इस कर दीक agora मैं चाहिए यहां पर एक साथ मेरा। जाए है जिसे साथ भी सब्सक्त है उसके लिजशनी चाहिए और यहां पर यहां पर हए ट Maar क्योंकि ATTR करने से क्या मैं attribute की साथ खेल सकता हूँ ATTR attribute attribute क्या है मेरा title है अब यहां अगर मैं इसे variable में डाल दूँ वहार ID करके एक variable बनाते हैं उसमें इसको डाल देते हैं और यहां पर simply alert करूँ करूँ कि मैं इस variable इस ID को अगर मैं इस करके आपको यहां पर इस पर देखिए यहां पर आ रहा है रा सिंप्ली मैं यहां पर तो आ रहा है मतलब कि मेरा जो चाहता था पहले में वह में इस अधम इस पर देखिए जो रेड हर्ट क्योंकि हमारा बाद में इनेबल होगा जा हम लोग उस पर हर्ट पे क्लिक करेंगा ठीक है तो यहां पर मैं गेट.php पे गया यहां पर करें जो हब सिंप्ली पहले ओपिणिए इन ऊप्लोजिंग करते हैं पी अच्प फाइल का यहां पर मैं करूंगा यहां पर मैं साथी साथ साथ एस पोड़ेता हूँ ch dh s.post Jagu basically यह तीन perimeter लेता है पहला perimeter की इस page में भेजना है तो मैंने पोला get.php में मुझे data भेजना है इसने पुचा जाए data भेजना फीना है तो मैंने बोला कि पहला data नमका data है उसं में ID नम यह डिटर नम का data में मुझे id देदो जो कि यह id हिए और मैंने बुझा अर्ब नाम और अर्ट वैरीडिबल बना हो यहां पे एक हाउश नामका अले हाल में कडू क्योंश चेग कर देते हैं सिर्फ और टांसा त्सारा इससलिए अजा कर देते श्रुंसे engineers कर देते हैं अब है यहां हुआ क्या data मिला उसको को साब समय फेलth करें शीस इसाबसे होग फैसला करें एक यह जो would the user ने उसने लाइक किया और क्या है और यहां पर मffff अपले है सन्पर ब्लैक अटाल करें रहने और यहां पर मैं किषो पीड करंगा if it said if it said as post तो अब बोलेगा मैंने क्या लिखा तो दोस्तों मैंने क्या किया मैंने बोला कि यह जो पेज से मेरा हाओ आरा है मतलब हाओ नम का जो यह वेरियेबल है ठीक है जिसका वैल्य मैंने साइन कर रहा है और वेरिफाइ हो रा है कि हाँ यह जो बेटा यहां पर मिल रहा है और कोई यूजर क्या करेगा सिदा गें अर्ड़ गर फिर जाएगा उगर जाएगा करेगा तो क्या होगा उसको एक इरर मेंसे जाएगा इसलिए मैंने यहां पर S ID करके बनाऊगा, यहां पर Post ID मनाते हैं, Post ID equals to S Post ID, तो मेरा जो यह ID है, जो कि मैंने यहां से लिया है, Index.php से मैंने किया, इस ID को लिया था, ठीक है, तो मैंने यहां दा करें श्टोर होगा, यहां पर ID यहां पर यह डेटा था, अब दूसरा काम मुझे क्या करना है, देखिए, अब मैं क्या करना हूँगा, Simple जो है, मैं इस, मैं जो टेबल है, मैं जो लाइक वाला टेबल है, मैं इस लाइक वाल टेबल पर इस Query को एक Query करना चाहता हूँ, उसके लिए मैं सबसे पहले एक Connection बनाऊँगा, क्यों मैं डेटाबेस लाइक करना चाहता हूँ, New MySQLi करते हैं, तो यहाँ पर M कपी करना परेगा, MySQLi, MySQLi, फिर यहाँ पर पहला परिमेटर होता है, Localhost, और दूसरा परिमेटर होता है, इसमें Root, मतलब कौन सा यूजर यूजर कर रहा है, उस यूजर का नाम, यूजर नेम, यहाँ पासवर मेरा कुछ निए इसलिए पासवर ब्लैंक और डेटाबेस का नाम मैंने रखा है CAPTCHA, और दूसरा यहाँ पर दूगा मेरा SQL QUERY, क्या SQL यूजर करना है, यहाँ पर SQL करके, select यहाँ पर paste करते हैं तो यहाँ भी मुझे select नहीं चाहिए, मुझे like कर चाहिए, मतलब किसने like किया है और मुझे like चाहिए कि क्या like हुआ है इससे हटा देते हैं, इससे भी अटा देते हैं पर उसके पहले मैं और क्लाप करना चाहूँगा, वो ही यह कि मैं यहां पर खुद को एक variable assign करना चाहूंगा, खुद को एक user ID assign करना चाहूंगा, suppose कोई अभी कभी भी जा हम लोग इन करते हैं, तो लोग इन करते हैं, क्या होता है, कि हमें एक identity दियाती है, unique identity, क्योंकि मैं यहां पर login नहीं करते हैं, मेरे पास कोई भी unique identity नहीं है, user ID, basically इसमें one assign करते हैं, जो कि मेरे user ID समझ लिजी है, और यहां मैं यहां पर यहां पर जो मैं simply एक session बना देता हूं, आ उपर में ही, session start, और यहां पर user ID में मैं इसे store भी कर लाता हूं, यहां साथ ही साथ, user ID equals to s session, user ID, अब मैं क्या करना हूं, मैं SQL कर रहे हूं, इसे fire करने के लिए simply लिखूंगा, यहां पर पर इसे और तरह चेंज करना हूंगा, select liker, like from likes, where, where liker equals to, liker होना चाहिए यह वाला, s user ID, तो इसे एक quotation में देते है, user ID and like equals to, अब मैं बोनों का लाइट क्या होना थे, दोस्तों, यहां पर like में करना हूंगा data, तो मेरा पोस्ट आइडिया, ठीक है, तो यहां पर मैं क्या करें, simply यहां पर लिखोंगा post ID, यहां मैंने store क्रिक रखाया है, अब अगर यह जो result है, यह 0 आए, अगर यह वाला चीज मुझे 0 मिल गया output में, मतलब कि अगर मैं execute करूंगा, अगर मैं रो जो है, इसमें 0 आया answer में, तो मैं क्या करूंगा, यूजर से लाइक करूंगा, अगर यह 1 आया, तो मैं यूजर से लाइक करूंगा, ठीक है, तो यहां पर मैं simply कलता हूँ, कौन, query SQL, SQL1, पर उसके लिए, यहां पर मुझे देना होगा, एक stress नाम का variable, stress, if, s, num rose, यहां पर मैं चेप करूंगा, इस नमबर रोज है, वो एक है, यह दो है, कितना है, तो यहां पर s, rose, num, numbers greater than 0, अगर यह greater than नहीं, equals to equals to 0 करते है, equals to equals to 0, तो क्या होगा, तो यहां पर होना चाहिए, यहां पर देखते हैं, किस तरी की output में रहा है, इंडेक्स.php में, यहां पर एक काम करता हूँ, यहां जो मिना data है, simplest data को मैं alert करा कर देखता हूँ, alert data, तो मुझे जहां तक लगता है, मुझे यहां से मिलना चाहिए, एक like का, यह alert, तो यहां पर मैं जो एक error दे रहा है, वो error यह है, कि cannot use exit on the result on an expression, तो यहां पर equals to equals to see, तो दोस्तों यहां पर देखिए, यहां पर एक problem उगार था, यहां पर मुझे equals to equals to assign नहीं देना था, तो यहां पर simply मैंने as post out कर दिया, मतलब मुझे पता होना चाहिए, कि मेरे यह बटन से प्रेस होका रहा है, ठीक है, अब मैं जैसे page को refresh करो, यहां पर like क्लिक करो तो देखिए, यहां पर like वाला आ रहा है, जो कि मैं चाहता था कि यहां पर like होना चाहिए, ठीक है, अब मैं एक और काम करना चाहिए, अगर यह मेरे like होता है, तो मैं यहां पर 2 SQL query चलाना चाहिए, पहला SQL query यह है, कि मैं यहां पर यह row है, इसका count है, इसका count है, यह एक बढ़ जाना थी, ठीक है, एक बढ़ना से के पहले, तो इसके लिए मैं simply लिखूँँगा, sql query 1, एक और SQL को यह लिखते है, SQL करके, और यहां पर मैं update के लिए simply जाके, लिखने साच है, मैं यहां पर copy कर दो, update, गया, copy, paste, update, set, यहां से count equals to, count equals to count plus one, तो यहां पर जाता को कहां पर चैंज करना, तो मैं बोला कि जहां पर जो user, जहां पर यह post id है, ना, वहां पर, तो यहां पर मैं क्या करूँगा, id equals to, s post id, अब अब अगर मैं refresh करूँ, तो कोई output नहीं आगा, क्योंकि मैं यहां पर एक old line लिखना बाकि है, अब मैं क्या करूँगा, यहां पर इस line को फिर से लिखूँगा, क्यों सा line यहां पर, यह कौन query वाला line, s con query sql, तो इसली अब क्यों नहीं पर इस लिख करूँ और पेज को refresh करूँ, और यहां पर जो मैं जैसे यहां पर दिखिया यहां पर बटन को प्रेस किया ठीक है, हो गया होगा तो अभी है आप लाइक करने से तो इसलिए कि मैंने क्वेड तकि मैंने कोई दिया था कि यहां पर क्लिक करूं और यहां पर यहां पर क्लिक करता हूं तो यहां पर इसका लाइक भी करते हैं जिलो को इसका लाइक करते हैं जीलो यहां पर इसकल करते हैं तो यहां पर इसकुल लिखेंगे SQL 3 करके लिखते हैं SQL 3 equals to और यहां मुझे क्या करने है इस बार मुझे insert quality डालना है और insert quality डालना है कि इसमें likes वाला table में यहां पर insert में नहीं यहां पर SQL पर गाये और simply यहां पर insert quality माल के यहां पर copy copy, copy, paste यहां पर यहां पर डाल दिया अब insert into likes आईड नहीं डालना है Liker का ID किसने like किया है और किस चीज को like किया वो डालना है और यहां पर जो image है वो मैंने वैसा ही डाल दिया अब धिर्ट को मिष्च एयुक्र गॉर्ट मन आपक्राय थे में रमक्रम के अंदर रा इड़ क्या था मेरा मेरा रॉट का हैच है कि मैने ऍहांपने 75 सब्सक्राइज की में इसे यूज़ा आई गर Canada हुआ है कि पूछ का यहां पर कैनुन साथ है कि ह्पोश्ट को सों यहां पर मुझे और यहां पिपटीर। मुझे एक न्य लाइटा इंसरेटड नहीं मोलब imitation को देखें मुझे खुली मुझे डेटा इंसरेट नहीं अधिन कुए क्मांड ko लिखा अडया इसे fire किया इसे fire करने के लिए मैं simply लिखूंगा S, यहाँ पर S, पहले connection देंगे अपना, फिर यहाँ लिखेंगे query, query के अंदर की query को हम लोग fire करना चाहते है, तो हम लोग SQL 3 को fire करना चाहते है, simply SQL 3 को fire किये, मैं अगर इस बर इस बर पिज को है, और इस की हम लिखेंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर यहां पर लिखा भडाई है, safaj, अभी चक्ली कर दो है, यहां पर लोगा हो गया एप लिखेंगे, यहां पर लें यहां पर खीड़ें शेया Кिया खेंगक। genen अप्लोड में सब काहोंत अभी 11 इसका वान इसका ही चाहने से पहले कि ने कमांद हमने फार किया था क्योंकि यह कंद यह इस लिए ने यहां पर पोड़ को आजिए जिसक फ़िकर Juice मोप की थी का मत énormément चैई तभी इस command को fire करना है ठीक है अभी रोज जो है 0 से ज्यादा हो गया इसलिए डिसलाइक वाले section में चला गिया है ठीक है इसलिए मारा यह सब काम हो रहा है अब मैं क्या करूँ का यहाँ पर अगर यह भी command successfully run हो जाता है तो मैं यहाँ पर simply echo कराऊंगा अर्व एको यह होगा इको करते हैं light अब यहाँ पर मैं simply dislike वाले section में कुछ इसी तरीके से काम करूँगा तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा यहाँ पर जो है मैं तो दोस्तों यहाँ पर मैं क्या करूँगा मैं यहाँ पर इस ना डाल के करता हूँ if else else if करते हैं e else if मैं condition डालता हूँ कि अगर numrose जो है if rest numrose numrose greater than greater than 0 या फिर equals to equals to 1 equals to equals to 1 तो क्या होना चाहिए तो same मैं यहां पर फिर से यही queries तब को execute कराना चाहूंगा तो यहां पर इससे copy करते हैं sql2 को और यहां डालते हैं update से count मैं minus करूँगा 1 और यहां पर if यहां पर पेस्ट किया और यहां पर इंसर्ट का जगा पर यहां पर डिलीट वाला कोरी आएगा तो एस्कुल 3 से जो है डिलीट वाला कोरी को ले आते हैं अप्लोड लाइक्स तो दोस्तों मुझे डिलीट करना दिलीट में खहा से करूँगा जहां पर यहां पर यह पर यहां पर लाइक कर होगा मैं ठीक है डिलीट ऊर्बल लाइक्स वेर लाइकर ईकोश्ट तो इस यूजर इदी and like decals to s post id ठीक है अब फिर में चाहता हूँ कि अगर मेरा ये जो condition ने फिर से काम आ जाए तो condition अगर मैं use हो जाते मैं क्या करूँगा फिर से con बनाऊँगा con query con query sql3 और यहां पर मैं क्या करूँगा मैं यहां पर simply कराऊँगा एक echo disliked dis naam से एक बनाते हैं करते हैं इसको refresh यहां पे से हटाते हैं यहां करें देखिए यह dislike हो गया ठीक है तो इसके लिए मैं क्या करूँगा यहां पर जितना भी टेबल सब था अच्छे से मैं यहां पर हटा जाता हूं सभी को zero करता अब ठीक है यहां पर सब क्लिक किया यह लाइक हो गया इसपे प्लिक किया यह भी लाइक हो गया, तिंवार प्सलार CT criteria को गया प्ंच यहाँ फिर्सेट में प्लिक करूँ अब Capital देड़ा हो गया और यह बहराइक हो गया जूज घंजिया धिस्लाइक हो गया है बहुत में safről जो कर रेखेया, ठीक है count by zero हो गया, ठीक अभी मेरा backend का काम सरा एक तम 100% complete हो गया, अब मैं क्या करता है, data मिलने के हिसाब से मैं सरा का सारा काम अब यहां पर करूँगा, तो यहां पर मैं क्या बोला, यहां पर इफ data equals to, equals to liked, अगर data है, अगर like हो गया, तो मैं क्या करूँगा, यहां पर दूँगा, अगर data else if, else-if data equals to equals to this जो कि dislike के लिए मैं बना रहा था, ठीक है? अगर dislike होगे तू क्या करना है, वो मैं यहां दोगा तो यहां पर like के लिए क्या करते है, like के लिए मैं क्या करऊँगा? like के लिए थी, select करूँगा पहले this-chari check query के through मैं इसको select करूँगा, पहले dot like को select करते है एस डिस डॉट चिल्रेंड तो मुझे लाइक को सेलेक्ट करना है फिर इसका क्लास देना है डिस डॉट चिल्रेंड किदर गया डिस डॉट चिल्रेंड चिल्रेंड अब चिल्रेंड मुझे देना है क्या मुझे इसका सोर्स को चेंज करना है यह जो इसका सो इसका जो क्लास है अब चिल्रेंड मुझे अब लाइक करना है